गाइस, अगर मान लीजिए आप जिस देश में रहते हो उस देश पर कोई दूसरा देश या किसी दूसरे देश की आर्मी उसके ऊपर कब्जा कर लेती है, ये मंजर कितना खौफनाक है, ये कितना डरावना है, ये आप समझ ही सकते हो। आज ऐसा ही कुछ अफगानिस्तान पर हो रहा है जिसमें तालिबान ने आकर अपना कब्जा कर लिया है। ये बात सोचे तो अगर अफगानिस्तान की आर्मी अभी तक कर क्या रही थी, इतने सालों से ये सब चल रहा तो उन्हें इसे रोका क्यों नहीं? ये सब कुछ अगर एक तरफ से देखे तो कहीं ना कहीं अफगानिस्तान की आर्मी में ही कुछ कमी थी, जिसकी वजह से तालिबान ने अपने अपने आप को अफगानिस्तान के ऊपर हावी होने दिया और अफगानिस्तान ने भी अपने आप पर तालिबान को हावी होने दिया। इस पूरे घटनाक्रम से एक बात तो मुझे समझ में आ सकती है कि जिस देश में जिसकी आर्मी, जिसके जवान, जिसकी सेना में जितना दम नहीं है, जिस जो सेना बाहर से सुरक्षा करती है, अगर वहीं अंदर से ही इतनी गर्मी मिल जाए तो वो वो देश कभी भी आगे बढ़ सकता है, किसी को भी अपने ऊपर हावी नहीं होने देगा। मैं जिस देश में रहता हूँ वहाँ से बात करूँ तो सलाम है भारत देश की आर्मी को। भारत देश की आर्मी, भारत देश के जवान जो बॉर्डर पर खड़े हैं और पूरे देश को बाहर से तो बचा ही रहे हैं, बल्कि पूरे देश को अंदर से भी बचा रहे हैं। तो सलाम है भारत देश की आर्मी को, भारत देश की पाक को। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, भारत माता की जय।